राजा ने वो गालन कर लिया मुकुट ये जराशन्द नामक दैते का मुकुट था भीम सेनों से जीत करके लाए थे खजाने में रख्था था जराशन्द दैते का मुकुट जो ही इनोंने अपने सिर पर धार्ण किया तो कलियुक शुविधा पूर्वग बैठ गया अब राजा के सिर पर कलियुक बैठ गया परम्शतो गोणी राजा परिक्षित के मन में कलियुगी विचार उपन होने लगे अब एकर्ष्ण सार म्रग का शिकार करने के लिए बन में चले गए अश्वारूर्ण म्रग के पीछे पीछे जा रहे हैं आगे म्रग है पीछे परिक्षित हैं के म्रग माया है जीव परिक्षित है जीव रूपी परिक्षित माया रूपी म्रग के पीछे दोल रहा है हना दिकाल से दोल रहा है माया के पीछे भगवान को भूल रहा है धर्म को भूल रहा है सत्सन्य को भूल रहा है कथा को भूल रहा है पूरा जीवन बीत गया इस सव वर्ष के जीवन के निर्धारी करण में प्राया मुन्सी की आउसत आई असी वर्ष है और उसमें 40 वर्ष तो उसके सोने में चले गए 15 वर्ष लगबग बाल काल में बाल क्रीडा में चले गए बहुत समय इवावस्था के प्रमादों में चला गया संसार के प्रपंचों में कार्यों में बहुत समय चला गया कितना समय है जो भगवान के लिए कितना समय निकाला अब कितना समय बचा है जनम तेरो बातों ही बीत गयो एक ब्रद्धा मां एक मेले में एक विशाती से बहुर लड़ रही थी विशाती जानते हैं वो नारियों के सरंगार की वस्तुम बेचने वाला विशाती तो वो देवी ब्रद्धा माता थी उसे लड़ रही थी हमने का माता क्यों लड़ रही है बोले ये सीशा हमने आसे 40 वर्ष पहले चवन्नी में खरीदा था अब ये 25 रुपया मांग रहा और उस चवन्नी वाले सीशा में मारा मुख बहुत अच्छा दिखाई पड़ता था और इसमें मुह ही खराब ये सीशा बड़ा खराब है तो ह देखते देखते ही परिवर्तन हो जाता है और पता चलता नहीं जनम तेरो बातों ही बीट गयो क्रेट तूने कब हुण नक्रेश्म करो जनम तेरो पातों ही बीट गयो ले तूने कब हुण नक्रेश्म करो पांच बरश का भोला भाला अब तो बीश भयो मकर पचीशी माया कारण देश बीदेश गयो ले तूने कब हुण नक्रेश्म करो जनम तेरो पातों ही बीट गयो ले तूने कब हुण नक्रेश्म करो माया जोरी तूने लाथ करोरी माया जोरी तूने लाथ करोरी माया जोरी तूने लाथ करोरी कब हुण नत्रप्त भयो साथ बरस की जब मत उपजी लोभ बड़ो नित नयो लोभ बड़ो नित नयो तूने कब हुण नक्रेश्म करो जनम तेरो पातों ही बीट गयो रे तूने कब हुण नक्रेश्म करो अगे म्रग है पीछे राजा परिक्षित अब म्रग तो वंतर ध्यान हो गया छिप गया राजा परिक्षित के उपर कल्यूग बैठा है तो भूख प्यास से ब्याकुल हो गया और प्यास से बिकल राजा जलाशे की खोज में चले तो इन्होंने देखा एक महत्मा जी का सुन्दर आश्रम है ददर्श मुनिमाशीनं शान्तं मीलित लोचनं इस्थानात त्रयात परंप्रातं व्रम भूतं विक्रबं सुन्दर कौश की नदी का प्रवाः कौश की नदी बेह रही है सीतल मंद सुगन पवन चल रहा है महत्मा जी का बहुत सांत आश्रम है पक्षियों का कर्रो हो रहा है महरा समीक मुनी समाधी में बैठें त्रकुटी में ब्रमत जोती का साख्षात कार कर रहे है राजा ने देखा तो मात्मा से कहा में जल पिलाओ मात्मा ये दी चैतन जगत में होते संसार में होते तो जल पिलाते लेकिन वो तो वर्मत ध्यान में मगन है ध्याना वस्थित तद्गतेन मनसा पश्यन्त यम योगिनों ध्यान में ब्रम्र जोती का साक्षाथ कार कर रहे हैं तो उस समय सुना नहीं महाराज ने तो राजा ने कहा ये महात्मा बला धोंगी है स्वयम कल्यूगी हैं कल्यूग जिनके उपर बैठा हुआ है तो राजा के उपर कल्यूग बैठा है स्वयम दोशी है लेकिन संद को दोशी बता रहा अपने हरदे के विकारों का आरोपन संद पर कर रहे हैं कुछ लोगों का सुभाव है वो शंतों की निंदा करते हैं महापुर्शों की निंदा करते हैं महाराज शंत का इस्थान अनंद की समाना है जाने हूं शंत अनंद की समाना नैन दोस जातूं जब होई पीत बरण ससीका कहा सोई जिसके नेत्रों में पांडरों गहें उसे चंद्रमा पीला पीला दिठाई पड़ता है अब आखें खराब हैं चंद्रमा को कहरें पीला है कि जब जहीनिक भर्म होई खैएश शोका पहस्षिव हुएँ मों देनेस में सा दिशांब्रम हो गया अगय द् tęशुरे पहष्षु में हुआ हैं कुछ यिजोग ऐसे हैं गाड़ी पर बेठे होते हैं गाड़ी चल लए है बड़ी जोर से गाड़ी जा रही है बुले ब्रक्ष चल रहे हैं, ब्रक्ष दोड़ रहे हैं, ऐसा भ्रम है, नवकारूड चलत जग देखा, श्वेम भ्रम है लेकिन दूसरे बरसंद बर आरुपित करते हैं, ऐसे ही प्रिक्षत ने समीक मुनी की निंदा की, और इसके बाद में एक मृत शर्प धनुष की कोटी से उठाया, और धनुष की नौक से, वो उरग मरा हुआ सांथ, उठाकर मात्मा के कंठ में लिप्टा दिया, धनुष कोट्या बिलिर गच्छन निधाय पुरमागमत, धनुष की नौक से, कोटी से उठाकर के, बर्द शर्प लिप्टा दिया, और अपने नगर चलेगे, सभीक मुनी का पत शरंगी रिशी कोश्की नदी में इस्नान कर रहे थे वो बालकों के साथ, तो रिशी बालकों ने बताया, तुम्हरे पतार शरी के गंठ में राजा परिक्षट ने मत्सर प्रटकाया है, तब तो महराद शरंगी रिशी का क्रोध जाजुल लेमान हो गया वयश्या मेरी शिवालक हा, कुशिक्या पुपप्रस्ये, बाग बज्रम बिशर जहा हा। जिसके नेत्र लाल हो रहे हैं प्रोध से, रोज तामराक्ष नेन, हाथों में लिया कुश्की नदी का जल, और राजा परिक्षित को शाप दे दिया, इतिलंगित मर्यादं, तक्षका सब्स्तमेहन, दंश दश्मकुलांगारं, चोदितो में तदद्रुहन। मर्यादा का उलंगल करने वाले राजा परिक्षित, आज से साथ आए दिल तक छक्षकनांग, आकर तुम्हें डसेगां, और तुम्हारी मर्द को हो जाए, इशाप दे दिया। और आए महाराज सरंगी रिशी अपने पिता के कंठ में मर्त शर्प लप्टा देखा, तो उससे में रोने लगे सरंगी रिशी, रोने की आवाज संद करके महाराज बहिर चेतना में आए जगे, और इन्हों ने कहा बेटा क्यों रो रहो, का पिता श्री तुम्हारे कंठ मे शाप लप्टा दिया, मर्त शर्प राजा ने, मैंने राजा को शाप दे दिया है, समीक बोले, तुम्हें बड़ा अनर्थ किया, तुम्हें शाप नहीं देना चाहिए था, छमा धर्म का अंग है, तुम्हें छमा कर देना चाहिए था, तुम्हें छमा नहीं किया, अब जाव रिशियो राजा को बताओ कि उन्हें शाथ दिया गया है तक्षक आंग उन्हें डसेगा और भक्तो इधर राजा परिक्षित अपने नगराई महिलाई अपना मुकुपतार करके शिंगासन पर रखा तो इनका कल्यूग उतर गया और जब कल्यूग उतर गया तो बड़े ही दुखी हुए अहो मया नीच अनार्यवत करतम निरागेसी ब्रह्मनी गूड ते जसी मैंने एक गूड ते जस्विशंद का अपमान कर डाला मैं बड़ा पापी हूँ मैंने एक ब्रह्मन का एक संद का अनादर कर दिया मेरी पाप का क्या प्रहशित होगा क्या प्रहणाम होगा इस प्रकार से राजा दुखी हो रहे है आईए राजा बड़े दुखी हो रहे है अराज उस समय रिशियों ने बताया राजन आपको सात्मे दिश्रंगी डिशी का साफ है सर्प दसेगा नांगराज तक्षक दसेगा जिससे तुमारी मृत्य हो जाएगा राजा ने कहा चलो हमारे पाप का प्रहशित हो गया अब में इस पाप से तरान मिल जाएगा राजा ने सभा जोड़ी सबसे बड़े पुत्र चार पुत्र है राजा परिक्षक सबसे बड़े पुत्र का नाम जनमेज जनमेजे को राजी दिया तिलक किया मुकुटधार्ण करा दिया और मिंत्रियों को कारभार सोब करके राजशी वस्त्र उतार दिये और पैदल ही मा गंगा की ओर चल पड़े उनकी रानी देवी इराबती रोते वी जा रही है पुत्र रो रहे हैं परीजन पुरुजन रोते वे पीछे जा रहे हैं राजा ने कहा आज आप लोग हमारे साथ चल रहे हो साथमे दिन जब हम जहां जाएंगे वहां मेरा कोई साथी नहीं होगा अकेला ही जीव आया है अकेला ही जाएगा जिंदगी में हजारों का मेला जुड़ा हंस जब जब उड़ा तो अकेला होगा अकेले ही आये हैं अकेले ही जाना होगा कोई साथी नहीं होगा साथी सब यहीं छूट जाएंगे सब के देरे उजड़ जाएंगे मेले ऐसे ही विखर जाएंगे द्रब्यानी भूम्मं पसवस्य गोस्थे नारी ग्रहत द्वारी जनाह इश्मसानी देहस्चितायां परलूक मारगे द्रब्यानी भूम्मं पसवस्य गोस्थे नारी घर की देरी तक साथ देगी लोग इश्मसान तक चलेगे यह देह यह देह चिता तक चलेगे देहस्चितायां और चिता में जब देह रखी जाएगी जाकी पुष्टि पुष्टि हे तु नाना भोग भोगे वलिदान अनेक जीवन के किये गए जाकी प्रशनता हे तु भिविद भोग भोगे छो आचारु चन्दन रुचिर चुपरे गए ताही इस देह पर मयंक मशान बीच बड़े बड़े लकड ढके लिके धरे गए निर्ममता पुर्वक लकडी धर दी जाती है और भास से सिर्फ ओड़ दिया जाता है ये देकांथ है शिरदर्द नहीं सह सकते वहां सिर पर भास मारा जा रहा हमऻ ऐसी स्थिति सबकी होनी है और फिर भी देहसे इतना मौ है महाराज कहते हैं देहसे मौ इतना प्रेम करो कि भगवान की सेवा होती रह Today था गुरुजी की सेवा धर्म के कार्य होते रहें, इतना शरीर से नाता रखें। ऐसा शरीर बना रहे है जो भगवान की सेवा, संत सेवा होती रहे। तो भगतो कहा आगे प्रलों के मार्ग में कौन मित्र है? मुलि धर्मो ही गच्छती, तद जीवे एका। त्यारे आपके साथ केवल आपका धर्म जाएगा, ये नहीं जाएगा कितना धन जोड़ा है, कितना बड़ा ब्यापार किया है, ये जाएगा कि कथा कितनी सुनी, सत्संग कितना किया, भजन कितना किया, धर्म कितना किया, दान कितना किया, धर्म ही गच्छती, ये वेद्वा जाता है और कुछ भी साथ जाने वाला नहीं है तो जो साथ नहीं जाता है उसको तो समेटने में लगे और जो साथ जाएगा वो बहुत कम लोग कर रहे हैं साथ में क्या जाएगा है धर्म तो धर्म करिए धर्म के कारियों में निरंतर लगे रहे धर्मम भजस्वसततम थे जो लोक धर्मान धर्म करो राजा ने सबको वापस किया कुछ लोग उनके साथ गए और मागंगा के तटा गया भगवति तवतीरे नीर मात्रा शनोहम बिगत विशे त्रश्ना त्रश्न मारा भयाद शकल कलुष भंगे स्वर्ग सोपान संगे तरल तल तरंगे मातु गंगे प्रश्वेग आज मिया गंगा का कलकल प्रवाह बह रहा है राजया प्रिक्षित मा गंगा के जड़नों में लोट गए मां तुम्हारे तट पर साथ जिन के उन जिल प्लिकर भगवान कृष्ण की आराधना करूंगा कृष्ण मारा भया में यह संकराचारी जी ने प्राधना से स्लोप मे लगक हो जो भगवान कृष्ण की आराधना करेंगे हम हैं और कुंशाट कुशाशन पर बैठें हो इसके आशन पर उत्तर इशा को म्हुक्र लिया और बैठेते रहे हैं भगवत नामों का इसमल्ड किया और जब भगवत नामों का इस्मन किया तो हरी कृपा हुई और जब हरी कृपा होती है तो संत मिलते हैं हरी कृपा होती है तो सत्संग मिलता है बड़े-बड़े शंत नायास हरी कृपा से स्विच्छा से आगे कौं-कौं संत आए हैं अत्रिर्वसिष्थाच्यवनष्यगवतमो मेधा तिधिरदेवलदेवगातव। रामस्तथागाधि सुतस्चशाकलो म्रकंडु पुत्राश्त्रिजपिपलाधाः। अत्रिजी आये। आमानी नहीं त्री माने त्रिगुण। जिनके जीवन में तमोगुण, रजोगुण और शतोगुण भी इनसे भी परे हैं वो। त्रिगुणा तीथ है महराग अत्री। ऐसे अत्रिमुनी आये अत्रिर्वसिष्थाः। शूरिवन्ष के कुलगुरु वसिष्थ जी पधारे है वहाँ। चवण महरशी। महरशी चवण पधारे। बृद्धावस्था और अंधे थे पहले। लेकिन फत्रिव्रतापगनी सुकन्या के प्रयाव से असुनी कुमारों द्वारा। देव वैद्ध्यों द्वारा इने तारुने प्राप्त कुआ। बुढापे से जमान हो गये। उनका नाम है चवण। तो वैद्ध्यों ने उनके नाम पर चवण प्राश बनाया। चवण। महारशी चवण जो ब्रद से तरुन हो गये। वो महारशी मात्मा आ गये। गौतम रिशी आये चवण अश्य गौतमों। मेधा तिथि देवल देवरात भगवान परशुराम। विश्वामित्र जी महराज शाकल्य मारकंदी। और दधीच रिशी के पुत्र पिप्पलायन कापदारपन हुआ। मेधा तिथि देवल आर्शि खेणों। भरद्वाजो गौतम पिप्पलागाह। मेध्रे जी अउर्वाह कवशह कुम्भयों। द्वईपायनों भगवान नार दस्च। मेधा तिदेवल देवरात आर्श्वेण भरद्वाज गौतम त्रिज। महराज त्रिज नाम के रिशी पधारें। ये त्रिज काउन है। त्रिज त्रिज पिप्पलादाह। एक महत्मा का नाम है त्रिज। त्रिमाने तीन जामाने जन्म। तीन से जिनका जन्म है। तीन के अंस हैं जो ब्रह्मा के शंकरजी के और नारायन के अंस हैं जो तीन मुख हैं जिनके ऐसे दत्तात्रे महराज त्रिज। पिप्पलादाह। यह पधारे ऐसे शंतों को महराज ने दर्शन कियां। तो राजा परिक्षित गदगद हो गए। यहां लिखा है स्वयम ही तीर्थानी पुनंत शंता। शंत तीर्थों को भी पवित्र कर देते हैं। तीर्थ पवित्र हैं लेकिन तीर्थों को भी शंत पवित्र करते हैं। कि शंतों के चन पड़ते हैं तो तीर्थ और पवित्र हो जाते हैं ऐसे शंतों का आजमन हुआ राजा प्रिक्षित कहते हैं आजम धन्य हो गए अभोबयम धन्य तमांद्रपालाँ महत्तमाना मनुग्रेहणी यशीलाः राज्याम कुलंब्राम्हणपाद्शवचा दूरात विशस्टंबत गर्ले कर्मुण। आज हम धन्य हो गए सभी राजाओं में हम धन्य हो गए अभोबयम धन्य तम धन्य तम हो गए महत्तमानाम अनुग्रेहणी यशीलाः ज्वाज्यसे शंत महत्माओं के महापुर्शों के कृपा के हम पात्र बने अनुग्रह के हम पात्र बने राज्याम कुल्म ब्राम्हण जिस भवन में जिस ग्रियस्त के घर में संत के गुरु जी के आचारी जी के चण दो दिये जाते हैं और जल घर में छड़क दिया जाता है वह घर तीर्थ शुरुक हो जाता है राज्याम कुलं ब्राह्मन पाद सव जातो दूरात विशस्तंग्बत घर्व कर्म उनके घर्व निंदित पाप कर्म समात्थ हो जाता है वह घर तीर्थ हो जाता है वह अभागे लोग है जो इस संस्कार से शुल्य हो गए है जो शंत अब्राह्मन का आधर नहीं करते गुरुजणों का आधर नहीं करते उनका जीवन दुरभाग्य पूरुण है दूरात अब इस स्टम वो दूर चले गए हैं धर्म कर्म से निर्वेद मूलो दुजशाव परूपो धत्त प्रशक्तम भैमाशु धत्ते श्रिंगी रिशी का शाथ को मेरे लिए वर्दान हो गया मुख्ष का हेत्व हो गया सब्सक्राइड बगभान की क्रवणऔ मही मंगल महीं है, अच्छा ही करते हैं, यह मुझे शा नलगता तो और राज्य कभी नहीं शूड़ता और जब राज्य नहीं शूड़ता तो अब भीर हम गंगा जी के तर्ट पर नहीं आते तो संतों का दर्शन नहीं होता तो शाप अमरे निर्वेद मोक्ष का हेतू बन गया वर्दान हो गया गंगा मिया के तर परसंतों का दर्शन हुआ अहो कितना सवभाग्य है हे रिश्यो मनुष्य मर्न धर्मा है वो मृत्यू के ओर निरंतर बढ़ रहा जैसे जैसे आयू बढ़ रही है वैसे ही वो मृत्यू की ओर बढ़ रहा तो उस मर्न धर्मा पुरुष को आवाग्यमन के बंदरों से बुक्त होने के लिए भगवत प्राप्ति के लिए मानव जीवन में कईवल्य मोक्ष पाने के लिए कोई उपाय आप बताओ हे रिशीश्वरों आप जीवन मुक्तियोगी हैं आप प्रमुमसय क्यानी है आप बताएं सातमे दिंग हमें तक्षक नांग डसेगा तक्षक नांग के द्वारा डसे जाने पर भी जब हमारी वर्त्य हो तो हमें बेकुंठ मिले एसा मारग हमें आप बताएं महात्मा लोग सोच रहे हैं मैंने लाखों वर्ष अजारों वर्ष तपश्या की और वो सम्मेक रूपेंड मार्ग हम प्राप्त नहीं कर सके और जो पाया भी है वह साधना का विशय है सप्ता की अलपाबधी में राजा परिक्षित को हम मुक्ष का मार्ग कैसे दे दे विचार करने लगे हैं कोई बोल नहीं पा रहा बता नहीं पा रहा इतने में देखा एक संत जी और चले आ रहे हैं तत्रा यजवू तत्रा भवग भगवान व्याश पुत्रों एदर चया गाम अटमानं अनपेक्षा अलक्षी लिंगो निज लाब तुष्टों ब्रतस्य बाले इरव धूत वेशा तत्रा भवग भगवान व्याश पुत्रों भगवान वेदव व्याश जी के पुत्र शुकदेव जी का आगमन हुआ है तत्राभोध भगवान व्यास पुत्रों भगवान व्यास नारण के व्यास भगवान के पुत्र का पदारपन हुआ एद्रच्या स्वेच्छा से इस प्रत्थी पर परेटन करते ब्रब्ल कर रहे हैं एद्रच्या गाम अटमानों अनपेक्षा किसी प्रगार की उने अपेक्षा नहीं है किसी से कोई कामना नहीं है इनको अनपेक्षा है कोई अपेक्षा नहीं है संसार से किसी धनिक की चाटुकारिता नहीं करते ये संतों में सद्वों बहुत दुरलब है और जिनमें है वो महान है जीवनमुक्त किसी धनेक की चादुगारिता नहीं करते कोई कामना नहीं है कोई कामना नहीं कि किसी की हम संसारी वित्य की मिथ्या पर संसा करें केवल भगवत बुलगान करते हैं कोई अपेक्षा नहीं है संसार से कोई कामना नहीं है लगोटी भी नहीं लगाए हैं कोई कामना ही नहीं ऐसे महाराज अनपेक्षा अपेक्षा रही थे अलक्षि लिंगो जिनके शरीर पर कोई किसी संपरदाय का चिन नहीं है श्रहिव वेश्णों शाक्त रामानंदी कुष्णानंदी कोई भी चिन धाल नहीं किये हैं ऐसे परमंस गती में हैं जब माला च्छापा तिलक से दूर हैं जब माला च्छापा तिलक चिन्नों से दूर अलक्षि लिंगो कोई भी चिन नहीं धाल किये हैं परमंस अधूत गती में हैं निजलाव तुष्टो अपने आप में ही पुर्ण हैं अपने आपना में संतुष्ट हैं कोई कामना ही नहीं है और बालकों जैसा सुभाव है बृतस्य बालक निर्मल होता है इसलिए शुकदेव जैसे संत बाल सुभाव में रहते हैं अवधूत वेश अवधूत वेश में तंगस्ट वर्षम शुकुमार पाद करोरुबावं सकपोलगात्रम दिगंबरं वत्परिविकीन केशं प्रिलंब बाभूं तमरूत्यमा भामूं तम दोष्ट वर्षम स्वला वर्ष की आयू है शुकुमार पाद बड़े ही कोमल है अंग अंग बड़ा शुकुमल है प्रतेक अंग बड़ा कबनी पुष्प की भाथ कोमल है तम दोष्ट वर्षम स्वकुमार पाद तरोरू वावं सकपोल गात्रम दिगंबरं दिगंबरा है स्चाथ दिशाएं ही जिनका वस्त्र हैं कोई वस्त्र नहीं धान किये हैं वक्त्र विकिर्ण केशं लंबी लंबी जटाएं मुखारविंद से छूती हुई लटक रही हैं मुखारविंद का इसपर्ष करते विए जटाएं नीचे लटक रही हैं विकिर्ण केशं प्रलंब बावं आजान भुजाएं लंबी लंबी भुजाएं हैं शमरोत्तमाभाम ऐसे कमनीच द्रमा के समान संद्रेवाले धूल से दूशरित भागवत महापुरान के स्लोकों का पाठ करते हुए आ रहे हैं बालकों ने समझा ये पागल है तो धूल उचालने लगे नारियों ने समझा इस्त्रिनाम मनोक्यम ये साक्षात काम देव हैं तो बड़ी आकरशित होकर पीछे पीछे चलने लगें बालक पागल समझ रहे हैं वो धूल उचालने हैं और ये पने आनन्द में जुमते हुए भागवत के स्लोकों का पाठ करते हुए मंद मंद गतिसे ज प्रफ्ट्थितास ते मनयः ते मनयः जिनके नाम गिनाए थे हमने। वो सभी महत्मा उटकर खड़े हो गए सोलावर्स के महराज रिशिकोमार के आगे ये सभी महत्मा उटकर खड़े हो गए पिता और बाबा द्यास वर पराशन रिशि भी दन्रवृत करने लगे थे जे के अलपायू की समिख्षा नहीं की जाती है कि इनकी आयू कब है प्रणाम कैसे करें उनके तेज तब विद्ध्याग्यान को प्रणाम किया जाता है कि अब तो उस समय सभी रिश्यों ने इनको प्रणाम किया यह द्रश्य कर नारिया और बालक लोट यह तो कोई कि अब तो राजा परिशित चर्णों में लोट गया और बुले हो आज मुझ जैसे शामानिक रहस्त के पास आप जैसे ब्रमलीन ब्रम निष्ठ कर्मनिष्ठ ते जो मैं ध्यान में मग्द लीन रहने वाले शंत्वधारे हैं यहां ब्रमलीन कार्थ दूसरा ना समझ लेना ब्रम में लीन रहने वाले योगी शबको ब्रम में देखने वाले ऐसे महापुरुष्ट आज आप अधारे हैं आप तो गोधुध वहन मात्र के बेला तक ठहरते हैं और आज आपने कर्पा की अहो भाग्य हमारे हैं हम कर्द कर्ते हो गये धर्ने हो गये अब महराज नितराम मुर्यमाना नाम जो मर्ण धर्मा पूरुषय उसका मारग बताएं वो क्या करें कौंसा सत्कर्म करें जिसके द्वारा उसे भगवत प्राप्ती हो और साथ में दिन तक शट्नांग के द्वारा दसे जाने पर भी हमें परंपत प्राप्त हो ऐसा मारग राजा के ऐसे प्रश्ण सुन करके महराज सुकाचारी जी पहले तो जय बोलिए उले शुक्देव भगवान की जय शुक्देव जी मंद मंद मुश्कराएं और बोले बरियाने शते प्रश्णा कृतों लोक हितों रप खडवांग नाम का एक सूर्य वंशी राजा मृत्व के दो गड़ी पहले सत्संग के माध्यम से भगवत प्राप्ति कर ले शत्संग का एक छण भी बड़ा मात्व पूर्ण है और जो साथ दिन सत्संग करेंगे तो क्यों नहीं मुख्ष प्राप्त होगा मानस में वर्णन है तात स्वर्ग अपवर्ग सुख घरिये तुलाई कयंग तूले की ताही सकल मिले जो सुख लवे सत्संग स्वर्ग और वैकुंड से भी अधिक अपवर्ग से भी अधिक सुख है सत्संग में लेकिन राजन अभी तुम राज्य छोण करके तो आए हो लेकिन तुम्हारा जो मन है वो अभी राज्य का ही चिंतन कर रहा शरीर से तुम आ गये हो तुम्हारा मन भी वहीं है सेना राज्य कोश पुत्र पत्नी का चिंतन कर रहे हो वहां से मन को खीच लो सब जगे से मन को खीच करके भगवान के चर्ण में लगाओ पहले भगवान के इस्थूल रूप को ध्यान करो जितासनो जितस्वासो जितशंगह जितेंद्रियह इस्थूले भगवतो रूपन मना संधार एध्या आसन को जीतो जितासनो जितस्वासो प्रणयाम करो जितसंगह आशक्ति को जितलो जितेंद्रि हो जाओ और देखो भगवान शर्वत्र है उनका विरात रूप है पाताल मेतस्षई पाद मूलम तला तलमवई पुर्श से जंगी वह विशाल है पाताल उनके तलवा में है उनके ललात में बर्मलोक है पदपाताल सीशस धामा अपर लोक अंग अंग अभिश्रामा ऐसे इस्थूल लुप का चिंतन करो फिर शूप्ष वरूत से उनको ह्रदे में धान करो इंद्रियां वही धन्य है जो भगवान की सेवा में लग जाए 22 कंद के तरतियत ध्याय का विश्मास्तों का है बिले बतोरुक्रम विक्रमाने नस्रन्वतो कर्ण पुते नरस्य जिवहा सती दादुरिके बशूतो नचोप गायती वुरुगाय गाथा जो भगवान की कथा नहीं सुनते उनके कान साप की बाबी की तरह है बिले बतोरुक्रम विक्रमाने नस्रन्वते कर्ण पुते जो अपने कानों से भगवान की कथा नहीं सुनते उनके कान बिल है साप की बाबी है जीवाशती दादुरिकेव सूता उनकी जीव तो मेढक की जीव है जो भगवान का नाम नहीं लेते उनके नेत्र मोरपंग की बिंदी है बरहाईते ते नैनम नराणाम मोरपंग की बिंदी है जो संतों का दर्शन नहीं करते उनके चरण ब्रक्ष के तना है जो चलकर के तीर्थों में कथा पंडालों में नहीं जाती है उनके शिर भारश शोरूप है भारम परंपट की रीट जुस्तम सोने के मुकुट से शोशोभित भी उनके शिर है बाहर कड़ुआ तो मडी जो संत हरी गुरु के चड़नों में जुकते ही नहीं वो हाथ वेर्द है जो जिन हाथों से भगवान की भक्तों की सपर्या नहीं होती सेवा नहीं होती ये भागवत के दुती इसकंद के तृती अध्याय में बड़े प्यारे स्लोप है और इनका अक्षरसा अनुबाद मरे पूजपाग को स्वामी जी ने किया है जिन हरी कथा सुनी नहीं काना श्रबन रंध्र अहिभवन समाना श्रबन रंध्र अहिभवन समाना नैनन संत दरश नहीं देखा लूचन मोर पंक कर लेखा लूचन मोर अपंक कर लेखा तुरसे कठोर निथुर सोचाती जो प्रभु चरीत न सुनी हर साती जो प्रभु चरीत न सुनी हर साती तेशिर कठो तुम्बरे सम चूला जेननमत हरी गुरुपद मूला कुलिष कठोर निथुर सोचाती जो प्रभु चरीत न सुनी हर साती जो प्रभु चरीत न सुनी हर साती अब महराज श्री शुकदेव जी ने राजा परिक्षित को श्रस्ट बढ़न शुनाया यहां महराज तीर्थे आत्रा में विदुर जी को उदोजी मिले हैं भगवान कृष्ण शुधाम गय ये सुचना दी और कहा ये अन्य बातें तो महित्रे जी से प्राप्त होंगी उदो जी बद्रिकास्त्त म गय और महित्रे विदुर जी का संभाध हुआ बाल लिलाओं का चृत्रों का वळन सुनाया है महराज शुकदेव जी शुष्च्ट वळन करते हैं उदापलुतं विश्वमिदं तदाशीदो यनिद्रया मीलित द्रंग्न मीलयता अहींद्र तल्पे अधिशयान मेको करतक्षणा श्वात्मर तू निरीहा महापले का दर्श्य था अनन्त स्रिष्ट जलमक्र हो रही थी उस समय भगवान नारेण से सया परशयन कर रहे थे नारेण की नाबी से कमल परकट हुआ और कमल परश्री ब्रमाजी का उद्भो हुआ और महाराद भगवदी प्रेणा से ब्रमान ने अनन्त लोकों की रचना की अनन्त स्रिष्टी का विष्टार किया अनेक लोक अनेक शूरे चन्द्रमा दिन रात संबत्षर आयन काल चक्र का विभाजन बन्न भीरुद तुक्षारू मंत्र पूत सरीर धान किया विचार मगन व्रमा के दोनों भवों के मद से रुद्र भगवान उत्पन हुए रुद ग्यारा रुद्र ग्यारा रुद्रानियां ब्रमा जी ने देखा ये बड़ी घोर स्रिष्टी है उसे भी उन्होंने बंद किया अब ध्यानस्त ब्रमा के मानस्य पुत्र हुए महाराज सनक शनंदन सनातन सरतकुमार देवरशि नारब करदम फुला करतु वसिष्ठ आदिय रिशियों का जन्म हुआ मनसे मानसी स्रिष्टी है मानसी स्रिष्टी की अर्तदु परान तो महाराज ब्रमा जी ने मानवी स्रिष्ट रचना के लिए अपने आधे भाग से दाहिने भाग से एक फुरुष कोत्पन किया और वाम भुजा वाम भाग से एक नारी कोत्पन किय ये मनु और शत्रुपा हुए मनु और शत्रुपा के दूब़ा तीन कन्य वही आकूती, देवीवोती प्रशूती आखूती का दिवार प्रजाप्तरूश के शा भूए GOODWhat के सा आफ ये बगवान का उत अहीं फ्राकर्ड़े हुआ कि अधियर्ड़ इनकी collaborative नाम दाख म्हान है ये कीаров dirty o दप्षिना के बिना यग्य पूरा नहीं होता और अब दूशरी कन्या है देवहूती देवहूती पुनिता शुकुमारी जो मुनिकरदम की प्रिये नारी बिन्दु शरोर पर तबश् sự करते हुए मानस पुत्र करदम को बगवान ने दर्शन दिये उनके मन में विवाय अच्छा हुई महाराज निवर्दाम दिया परशो तो मारा विवा हो जाएगा और महाराज स्वैम्भू मनू और शद्रूपा अपनी कन्या देवुद को लोएकर वहां गए और बोले महाराज एदि आप ग्रेश्ट बनना चाहें तो अपनी कन्या का विवा हम आपके साथ करेंगे महाराज कर्दम मूनी बोले इस कन्या को देखकर के विश्वाव शनाम गंधर्व अपने बिमान से भूमिपर किर पड़ा था ऐसी सुंदर ये आपकी कन्या है हम विवावश्य करेंगे लेकिन एक सर्थ है एक पुत्रुत्पन हो जाने के बाद हम गंडी सन्यासी हो जाएंगे संत हो जाएंगे एद तुमारी कन्या को मा दो एद तुमारी कन्या को ये सर्थ श्वीकार हो तो हम विवा करेंगे तो शहमती देदी देवहूती ने अब इनका विवा हुआ विवा के बाद में करदम दी शमाधी में चले गए अब देवहूती इपने पती की सेवा करती आश्रम को सोच करती ऐसे कालांतर बीट गया देवहूती का सरीख रश हो गया सुन्दर केश रासी लटाएं बन गई चपक गए बाला अपस में महाराथ करदम दिशी की समाधी खुली तो करदम दिशी ने देखा देवुति का संदर नजाने कहां चला गया तो उनका देवुति तुम बिंदु सरोर में इसनान करो इनके नेत्रमशा सुर्गिरे हैं उससे बिंदु सरोर बना है बिंदु सरोर में इसनान किया तबश्या के चतुर्थान से शंदर प्रदान कर दिया हजारों दासियों ने इनको सजाया सुन्दर देवी की भादि सुसोभित हो गई देवुति और तब महत्मा ने करदम विशी ने अपनी तबश्या के चतुर्थान से एक कामग बिमान का सर्जन किया कामग मने इच्छा चारी जहां कैदों वहीं पहुंच जाया कि अइसा बिमान उन्होंन निर्मित किया उसमें विश्व के बैभो की समस्त सामक्री भरी थी उसे में विराजमान हुए दोनों महराज करदम और यह देवुति और गगन मंडल में विहार करते हुए आकास में बिचन करते हुए इनके नो कन्याय हुए हुए आकास में बिचन करते हुए